वेलकम है गाइस आपका एक और वीडियो में। सबसे पहले गाइस मेरे को अब मैसेज आया आपके, आप पूछते हो कि हम आ जाएँ यहाँ पर यूके में जिनके वीज़े आ चुके हैं। देखो, आप इतनी जिद कर रहे हो, आपकी पर्सनल चॉइस है। आपका दिल तो कर रहा है कि हम आ जाएँ यहाँ पर, आपको पता ही है सिचुएशन कैसी है। तो गाइज़ आपकी पर्सनल चॉइस है। अगर तो आप यहाँ पर एक्सपेंसेस अपने कर सकते हो तो आ जाओ, फिर बाकी आपकी मर्ज़ी है। अगर आप नहीं कर सकते हो तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ वेट कर लो थोड़ा सा। क्योंकि आप सभी को पता ही है, अब बार बार मैं बताऊँगा, आपको पता ही लॉकडाउन चल रहा है लॉकडाउन लगा हुआ है जॉब्स कम है। तो सब चाहते हैं कि इंडिया से बाहर निकले, पर दिल तो देखो सबका करता है, जो सच्चाई है। जब हम भी थे तो हम भी कहते थे कि हम भी जाएँ बाहर। तो मैं आपको कह रहा हूँ, आपकी पर्सनल चॉइस है, मैं इसमें आपको कुछ नहीं कह सकता। आपके पर्सनली मैसेज आते हैं कि आ जाएँ, हमारा वीज़ा आया हुआ है या हमारी क्लासेस शुरू होने वाली हैं। क्लासेस ऑनलाइन चलेंगी। तो बाकी यहाँ पर वेदर अभी ठंडा ही है, धूप निकली थी आज, सुबह दो तीन डिग्री टेम्परेचर है। और ये आप देख सकते हो। और वो सामने आप ऊपर देखोगे मेरा लैंडलॉर्ड सफ़ाई कर रहा है विंडो में। तो तो खैर वीडियो के टाइटल पे आते हैं, आपने टाइटल ऑलरेडी देख लिया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा क्योंकि सभी को डाउट रहता है, कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि हम छः महीने की फ़ीस भर कर आ रहे हैं। गाइज़ जो अभी सिचुएशन चल रही है ना, मैं आपको उसके अकॉर्डिंग बताऊँगा कि यहाँ पर आप फ़ीस निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते। आप ऐसा देखोगे, आपको पता लगेगा जो रियलिटी अभी चल रही है यहाँ पर, क्योंकि जॉब्स कम है, आप खुद अंदाज़ा लगाओ। कुछ स्टूडेंट कहते हैं छः महीने की फ़ीस भर कर आएँगे और फ़ीस निकाल लेंगे। तो वो आप दिमाग से थोड़ा सा निकाल दो अभी। अभी बिल्कुल भी ऐसा सीन नहीं कि आप छः महीने की फ़ीस भर कर आओ तो आप सोचो कि आगे मैं फ़ीस निकाल लूँगा। तो वो मैं बताता हूँ वो किस सिचुएशन में निकलती है फ़ीस, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा, वो छः महीने की आप जैसे मुझे पूछ रहे हो। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगा जो बैचलर वाले स्टूडेंट आते हैं यूके में पढ़ने के लिए। अपने प्लस टू आप करनी इंडिया से जिन्होंने की तो आईएलटीएस की रिक्वायरमेंट देखो उनको होती है जिनके मार्क्स कम होते हैं इंग्लिश में तो आईएलटीएस का वेवर मिल जाता है यूनिवर्सिटी से, ये भी आप पूछते हो। आपके अगर मार्क्स 65 परसेंट से ऊपर है इंग्लिश में, प्लस टू में अच्छे मार्क्स हैं आपने, तो फिर आपको आईएलटीएस की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपके नंबर कम है फिर आपको करना पड़ता है। तो वो चलो अलग बात है, हम फ़ीस की बात करते हैं। मैं तो हार्डली सबको रिकमेंड करता हूँ कि आपने अगर आना है यूके में तो कम से कम गाइज़ एक साल की भर कर आओ, पहले साल की फ़ीस भर कर आओ, अगर आपने आगे अपनी डिग्री कंप्लीट करनी है। आप ये सोच कर आओ कि हमने स्टडी करनी है, घर वालों को बोल दो कि थोड़ा सा खर्चा करें, थोड़े एक्सपेंसेस दें। बाकी आपने पता ही है आपको कितना खर्चा यहाँ पर लेकर आना है, दो तीन महीने का मैं ऑलरेडी आपको बताता हूँ कि वन थाउज़ेंड लेकर आओ। बाकी जिन्होंने आना है वो तो आपको सिचुएशन अभी पता ही है। तो छः महीने की फ़ीस जो प्लस टू वाले बच्चे भर कर आते हैं ना, मैं आपको मिलवाऊंगा, मैं वीडियो में लेकर आऊँगा जो बैचलर वाले स्टूडेंट आए हैं ना नए, मैं उनके साथ वीडियो मैंने करनी है, मेरे को टाइम नहीं लगा। तो उनको भी मैं वीडियो में लाऊँगा तो वो बताएँगे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस जो साल की भर कर आए हैं छः महीने की, मुझे नहीं पता अभी। तो वो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताएँगे तो आपको रियलिटी एकदम पता लग जाएगी, क्योंकि मैं बैचलर नहीं कर रहा यहाँ पर। जो मेरी डिग्री है वो आपको पता ही है, मैं मास्टर डिग्री कर रहा हूँ। तो जो बैचलर वाले स्टूडेंट है, मैं आपको उनसे भी मिलवाऊँगा, वो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताएँगे तो आपको पता लगेगा। तो मैं रिकमेंड करता हूँ, चाहे वो बॉयज़ है, चाहे वो गर्ल्स हैं, आप एक साल की भरकर आओ फ़ीस यूके की किसी यूनिवर्सिटी में जा रहे हो। तो जो स्टूडेंट छः महीने की फ़ीस भर कर आते हैं, उनको बहुत ज़्यादा हर्डल होती है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है, आप नहीं निकाल पाओगे। गाइज़ अभी तो सिचुएशन भी अच्छी नहीं चल रही कि आप सोचो कि आते सार आपको जॉब्स मिल जाएँगी। अभी सिचुएशन बढ़िया नहीं है और ये भी नहीं पता कि ये जो सिचुएशन अभी चल रही है, अभी कितना टाइम चलेगी। 2020 आपको पता है कैसा गया है, पूरा साल ही ऐसा चला गया। मार्च में शुरू हुआ था यहाँ पर, तो एक साल पहले मैंने वो वीडियो डाली थी मार्च में कि यूके मत आओ, तो कुछ लोगों ने उस वीडियो को बहुत नेगेटिव में ले गए थे कि ये ऐसा क्यों बोल रहा है। पर जिन्होंने समझना था वो वीडियो देखकर समझ गए मैं उसमें क्या बोलना चाहता था, वो सिचुएशन क्या थी। तो अभी ऐसी सिचुएशन चल रही है, मैं आपको मना नहीं कर रहा, पर जो छः महीने की भरकर आते हैं वो मैं आपको मना करता हूँ कि आप पूरी भरकर आओ फीस। यहाँ पर आपको डिफ़िकल्टी होगी बहुत ज़्यादा, फिर आप घर वालों को फ़ोन करोगे, फिर आगे और भी सिचुएशंस होती हैं, फिर स्टूडेंट यहाँ आ जाते हैं, फिर फंस जाते हैं, फिर पछताते हैं। तो ये रियलिटी है, मैं आपको मिलवाऊंगा स्टूडेंट से। आप साल की भरकर आना, जितने भी बैचलर वाले स्टूडेंट हैं, जैसे आप साल की भरकर आ जाते हो तो सपोज़ करो हम जनवरी में ही लगा लेते हैं कि जो जनवरी इनटेक के स्टूडेंट आए हैं या जो आने वाले हैं, जो फेब्रुअरी में आएंगे, तो ठीक है, एक साल की फ़ीस भर कर आए, वो अपनी जॉब स्टार्ट की उन्होंने, वो अभी लीगल जॉब कर रहे हैं। तो अगर साइड बाई साइड वो अपना काम करते हैं, एक्स्ट्रा वर्क कर लेते हैं, स्टडी भी करते हैं, तो अभी देखो उनको टाइम लगेगा जॉब मिलने में। हम हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि मार्च में जॉब चलो मिल जाती है सभी को, तो मार्च अप्रैल में स्टार्ट की, आगे समर की छुट्टियां आती हैं, तीन तीन महीने की छुट्टियां होती हैं, सबको पता है। तो जिन्होंने देखो साल की भरी होगी उन्होंने सितंबर में दोबारा फीस नहीं देनी, वो अपने पैसे अच्छे सेव करेंगे छुट्टियों में, चाहे आप जितने, आप पे डिपेंड है। लंदन में इतनी अच्छी अर्निंग हो जाती है ना, आप वहाँ पर अगर जॉब करते हो तो जो स्टूडेंट वहाँ पर रहते हैं वहाँ पर एक्सपेंसेस भी ज़्यादा है, पर वहाँ पर सैलरी बहुत अच्छी है। तो आपके वर्क पे डिपेंड है, वहाँ पर काम भी इतना है। तो बड़ी सिटीज़ में आपको ऑलरेडी बताता हूँ कि काम बहुत ज़्यादा होता है, आप थक जाओगे, काम नहीं ख़त्म होगा। छोटी सिटीज़ में भी मिल जाता है, पर यहाँ पर आपको पता है लीगल जॉब मिलती है, फोर्टी फिफ्टी आवर्स आपको वीक के मिलेंगे छुट्टियों में। तो यहाँ पर आपके लिविंग कॉस्ट कम है, रेंट वगैरह आपको शेयरिंग में है, तो मतलब आपकी सेविंग छुट्टियों में बहुत बढ़िया हो जाती है तीन महीने अगर आप काम करते हो। तो हमने भी जून में जब किया था लास्ट मंथ, तो बढ़िया यहाँ पर सभी लड़कों ने फुल टाइम काम किया था, तो सैलरी अच्छी होती है। वेज रेट वाली भी वीडियो मैंने बनाई हुई है कि क्या वेज रेट होता है, तो आप कितना कमा सकते हो। तो उसके बाद आपने उसमें सेविंग की, आपके पैसे जुड़े, आपने, आपको करनी ही पड़ेगी। जो बैचलर वाले स्टूडेंट है, उनको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता है as compare to master student. तो आपने सेविंग की, उसके बाद क्या है कि जब आपकी क्रिसमस की छुट्टियाँ आती हैं, उसमें भी आपको 20-25 दिन 25 दिन की छुट्टियाँ मिल जाती हैं क्रिसमस में। और क्रिसमस में भी आपको पता है, मैंने बताया ऑलरेडी कि वेजेस अच्छी मिलती हैं। तो इस बार तो जो क्रिसमस थी, वो सबको पता ही है कैसी थी, यहाँ पर लॉकडाउन की सिचुएशन थी। तो जॉब वगैरह बिल्कुल कम थी, हम गए थे काम पर तो जॉब्स वगैरह बिल्कुल कम थी, ओनली टेक अवे खुले थे, रेस्टोरेंट वगैरह बंद हो गए थे सब। तो इस बार क्रिसमस में भी कुछ नहीं था। तो अभी फ्यूचर का लेकर चल रहे हैं तो होप तो यही करेंगे कि सब कुछ बढ़िया होगा। तो ऐसे गाइज आप सेविंग करोगे तो जाकर आपकी साल के बाद आपकी अगले साल की फ़ीस निकलेगी। जो मास्टर वाले स्टूडेंट आते हैं ना, तो उनका सबसे बढ़िया रहता है, मैं सच बता रहा हूँ आपको लिटरली, जो मास्टर वाले स्टूडेंट आते हैं as compare to bachelor student, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर डिग्री मास्टर जो है डेढ़ साल की, साल की, दो साल की इतनी होती है। तो उनकी जो फ़ीस होती है, चाहे वो छः महीने की भी भरकर आ जाए ना, तो वो जून जुलाई अगस्त की छुट्टियों में उनको पता है कि बस एक बार फ़ीस देनी है, और जो साल की देते हैं उनको पता है बस एक बार आगे और फ़ीस देनी है, तो उनको बहुत ईजी रहता है। मैं स्पेशली देखो, <laughs> मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, वो आप फिर बोलोगे कि पाजी ऐसा कह रहे हैं कि हम इंडिया में ही रह जाएं अभी। मैं स्टूडेंट को काफ़ी ऐसा बोलता हूँ कि आप अगर आपके पास बजट नहीं बन रहा तो आप अभी बैचलर है जो अपनी डिग्री है तीन साल वाली, वो आप इंडिया में ही कर लो। <laughs> पर आपने आना ही आना है तो वो चलो अलग बात है। तो मैं आपको कहता हूँ कि आप अगर आपके पास बजट नहीं बन रहा, आप तीन साल, मैं भी देखो मेरे पास तीन चार साल का एक्सपीरियंस है जॉब की, फिर आया तो मैं लेट आया। पर अगर जिनकी मजबूरी है, मैं उनको बोल रहा हूँ, जो आ सकते हैं वो कोई प्रॉब्लम, जिनको फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, तो उन्होंने आना है, आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। जिनको फाइनेंशियली देखो प्रॉब्लम होती है सभी के घर में, तो मैं उनके लिए बात कर रहा हूँ कि आप बैचलर डिग्री कर लो इंडिया में, साथ के साथ इंडिया में कोई छोटी मोटी जॉब कर लो जिसके साथ आप सेविंग करो, तो उसके बाद आप मास्टर डिग्री के लिए अप्लाई कर लो। आपको वीज़ा आपका कहीं नहीं जाता, स्टूडेंट वीज़े कहीं कभी भी बंद नहीं होते। ये हमारे दिमाग में किसी ने डाल दिया कि दो तीन साल बाद वीज़े बंद हो जाते हैं। कोई भी कंट्री है, कोई भी कंट्री लगा लो, Australia, New Zealand, Canada, Germany, Europe, जो इटली, यूके, फ्रांस, कोई भी कंट्री लगा लो गाइज, और कोई वीज़े बंद हो सकते हैं, वर्क वीज़े वगैरह में चेंजेस आ सकती है, पर जो स्टूडेंट वीज़ा है ना, ये कभी बंद नहीं होता, क्योंकि यूनिवर्सिटी में आपने पढ़ने जाना है, तो आपने बैचलर इंडिया ने की तो वो स्टूडेंट को मना नहीं करते, स्टूडेंट तो एडमिशन देते ही देते हैं, यूनिवर्सिटी को भी फीस चाहिए, यूनिवर्सिटी अपना देखती है, यहाँ पर अपनी अपनी यूनिवर्सिटियाँ देखती हैं कि हम हमको फ़ीस चाहिए, स्टूडेंट आने चाहिए, तो वो अपना अपना प्रमोट करते हैं। तो स्टूडेंट वीज़ा कभी बंद नहीं होता। आप इंडिया में कर लो बैचलर, जिनका बजट नहीं बनता, फिर मास्टर कर लो बाहर, सबसे बढ़िया ऑप्शन है। बाकी मैंने बता दिया कि मास्टर वालों की फ़ीस निकल जाती है, मास्टर वालों को कोई डिफ़िकल्टी नहीं आती, वो अपनी फ़ीस निकाल लेते हैं। मेरे साथ मेरे जो आपने लास्ट वीडियो में मेरा रूममेट देखा था, जो इंडिया गया थोड़े दिन पहले, उसने भी जॉब की अपना बढ़िया। तो ऐसे स्टूडेंट कई, मेरे रूममेट के ऐसे कई स्टूडेंट आते हैं छः महीने की भी भरकर आते हैं तो वो एफर्ट करते हैं, कर लेते हैं, जो हार्ड वर्क करते हैं तो फीस निकाल लेते हैं। इसके बाद जो स्पाउस वीज़े पे आते हैं तो उनका, उनको कोई टेंशन नहीं है। उसके बारे में तो देखो स्पाउस वीज़ों के बारे में मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। गाइज़ ये मैं आपको बताना चाहता था इस वीडियो में, बाकी ठंड इतनी हो रही है कि बोला नहीं जा रहा प्रॉपर और हाथ फ्रीज होने स्टार्ट हो गए हैं। मैं इसीलिए बाहर नहीं गया, मैंने सोचा चलो घर पर ही कर लेंगे। तो अभी मैं रूम में चला जाऊँगा। कल मेरी जॉब है तो अभी यहाँ पर वेयर हाउस वगैरह ओपन है, वो भी टेम्परेरी बुलाते हैं, जो ऑलरेडी उनके साथ रजिस्टर्ड है, जो नए स्टूडेंट आ रहे हैं तो उनको जवाब दे देते हैं, क्योंकि मुझे, मेरी बात हुई, अभी नए स्टूडेंट लीड्स में आए हैं तो शुभम पता नहीं, शुभम है उसका नाम आई थिंक तो उसके साथ मेरी बात हुई तो वो बोलता कि भैया हमको तो उन्होंने मना कर दिया। तो अभी वेट करो, <laughs> मैंने आपको बताया, वो अभी किसी को नए नए बंदे को, नए स्टूडेंट को नहीं दे रहे जॉब जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, उनको भी बहुत मुश्किल से दे रहे हैं। बाकी देखो, एक और बात मैं बताता हूँ, जो स्टूडेंट यहाँ पर आ जाते हैं, अपना क्वारंटाइन कर लेते हैं तो थोड़ी सी एफर्ट करो, यहाँ पर जितने टेक अवे हैं ना, वो भी थोड़े से ओपन है, वो यहाँ पर ओपन है। बाकी यहाँ पर वेयर हाउस वो तो आपको एजेंसी के थ्रू ही मिलेगी। यहाँ पर जितने भी पेट्रोल स्टेशन है, सर्विस स्टेशन है, वो भी ओपन है सभी, वो ट्वेंटी फोर आवर ओपन रहते हैं। तो वो मैं रिकमेंड करता हूँ कि जो नए स्टूडेंट आ रहे हैं, अगर उनको जॉब में दिक्कत आ रही है तो आप उनमें जाओ, ट्राई करो, वहाँ पर आपको होप है कि काम मिल जाएगा। बाकी टेक अवे में जाओ, वो भी खुले हैं अभी। बाकी सब यहाँ पर अभी लॉकडाउन के चक्कर में बंद है, तो अपना क्वारंटाइन करो। तो गाइस ठीक है, मुझे ठंड लग रही है पूरी, हैंड देखो फ्रीज हो रहे हैं <laughs> और प्रॉपर बोला भी नहीं जाता ठंड में, एक दो डिग्री टेम्परेचर है। तो मैं होप करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। बाकी आप नेगेटिव में मत ले जाना, जो रियलिटी है मैंने वो बताया कि आप कैसे मैनेज कर सकते हो। तो ठीक है, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ध्यान रखें, टेक केयर, बाय बाय।